Hello my lovely student, this is Mansi, welcome back to the channel, we are on the 10th question of exercise 12.3, the question says the area of an equilateral triangle ABC is 17320.5 cm2 with each vertex of the triangle as center, a circle is drawn with radius equal to half the length of the side of the triangle C figure 12.28, figure पर चलते हैं, यह equilateral triangle है हमारे पास and हमें गिवन है इसका area, ठीक है, और बताया है, इसके जो यह points है, ABC, इस points है, AB का half खोला एक circle बना दिया, इसका half पे circle बनाते गए, तीन circle ऐसे बना दिया है, अब आगे क्या बोला है, हमें find the area of the shaded region, so यह वाला जो region है हमारे पास shade कर रहा हुआ, इसका हमें area निकालने, तो देखो, सबसे बेरे तो अगर मैं इस circle की बात करूँ, तो यह ए sector है, also यह तीनों sector equal है, क्योंकि equal little triangle है, same size के बनाए है, so यहाँ पे, अगर मैं triangle का area जो given है, उसमें से minus कर दू, तीन area of sectors, तो मेरे पास shaded region आ जाएगा, so पहले तो यह ही लिख लेते हैं, area of shaded region will be equal to area of triangle minus area of three sectors, okay, three sectors का area, okay, बना-बना के आप खुद लेख रहे हैं, यहाँ पे मेरा काम सिरफ समझाना है, so find करते है, area of triangle तो given है, area of sector निगालने के लिए, formula क्या होता है, हमारे पास, upon 360 into pi r square, okay, values put करते हैं, theta कितना होगा, अगर मालो इसकी बात कर रहे हैं, तो हमारे पास angle 60 degree already given है, तो यह हो गए, 60 upon 360 into may, we have pi की value 22 upon 7 into r square, अब radius तो यहाँ पे कहीं पे भी नहीं दे रखी, so हम first कहें कि हमें तो चाहिए radius और radius होगी क्या, कैसे निकालेंगी radius, जैसे अगर मैं इस circle की बात कर रहे हूँ, तो इतना चाहिए, और हमें question में given है, यह side का half है, बट side भी तो नहीं given, तो हमें पहले निकाली पड़ेगी triangle की side, उसका half करके हमें अरपस radius आएगी and then यह आगे question होगा, so next page पे शलते है, we have area of triangle, so पहली बात तो equal to triangle का area क्या होता है, root 3 upon 4 into side square, so यहाँ से हमें side को निकालेंगी, क्योंकि area हमें given है, area is 17320.5, so 17320.5 equals to root 3 की value भी question में given है, क्या value है, we have, कहाँ गया, आप देखो एक चीज़ notice करो है, कभी given होती है 1.7 लेलो, कभी है 1.73 लेलो, यहाँ पे यह पूरी value given है, इसका reason क्या है, अगर आप देखोगे तो यह area और यह same है, तो calculation easy हो जाएगी, so यहाँ पे value रखते हैं 1.73205 upon may 4 into side square, ठीके जी, side हमें निकाल लिया, यहाँ पे divide हो रहा है, इतर जाके multiply हो जाएगा, यहाँ पे यह उपर है जाके नीचे आजएगा, तो मतला 1.73205 multiplied by 4, यहाँ divide हो पर है के multiply हो गया, इतर यह उपर है, तो यहाँ पे यह नीचे आजएगा, 7.73205, clear? अब देखो, अगर मैं simple way में करा रही हूँ, यहाँ से decimal अटाएगे तो 1,2,3,4,5, 0, 1,2,3,4,5, 0 लगा दी, यहाँ से decimal अटाएगे नीचे एक 0 आजएगा, 0 से 0 कर दिया, cancel, यह पूरा number आपस में cancel हो जाएगा, हमारे पास बचा 40,000 and equals to side square, तो इधर square है, इधर under root हो जाएगा, मतलब side हमारा हो जाएगा, under root में 4,0,0,0,0, so 40,000 हमारा अब किसका square होगा, इसको अगर मैं break करू, so I can write it as 4 into 1, 1, 2, 4, 0, 1, 2, 3, 4, so 4 किसका square होता है, 2 का and यह किसका square होता है, 100 का, 100 into 100 करेंगे, तो देखो 2,0, double हो जाएगी, 4,0 हो जाएगी, so 2 into 100 is 200, इस तरीके से आप बड़ा नमबर आएगे, तो कर सकते हो, चिके, so that means side हमारी हो जाएगी 200 cm, चिके जी, so question में हमारे पास side आगई है, तो एक चीज़ तो यह हो गई, है कि हमारे का side आगई, and इस side से I can find the radius, क्योंकि हमें गिवन है side का half है radius, which means radius हमारी हो गई 100 cm, also radius लिखने से पहले हमें πाई की value 3.14 भी गिवन थी, तो हमें 12 upon 22 upon 7 नहीं लेंगे, we will write 3.14 क्योंकि कोशन में गिवन है न, then radius अभी हमने निकाला, यह हो जाएगा 100 into 100, लो जी 100 into 100 हो गया, यहां से 0 से 0 cancel किया, 6, 6, 36, and further इसको cut कर सकते हैं हम 2 के table से, तो यह हमारा हो जाएगा, यहां पे तो आगया 3, this will be 1, 10 हो जाएगा 5, और 157, और point लगा देंगे, तो 1.57, अलसो यह 100 से multiply होगा, 157 हो गया, तो यह हमारे पास आगया, 157, 100 upon में 3, ठीक है, 200 थे न, एक बार 100 से multiply किया, decimal हट गया, और दुबारा से करेंगे, तो 157, 100 upon 3 आजेगा, इसको ऐसे जाएगे, इसे जाएगे, solve आगे नहीं करेंगे, हमने 157, 100 upon में 3, 3 से 3 cancel हो गया, this is equal to 173, 20.5, minus we have 157, 00, so subtract कर लेते हैं, 5 में से 0 गया, 0 में से 0 गया, 2 में से 0 गया, 2 आगया, हमारे पास यह होगा, 13, 13, 13 minus 7 is, 6, यहां पर बजाए 6, 6 में से 5 गया, 1, so we have 1620.5, this is the answer, okay, so यह ता हमारा 10th question, now we'll move to the next question, but in the next video, so I'll see you in the next video, and then take care and bye-bye.